हेलो प्रेंट्स आज हमारे साथ हैं डोक्टर प्यूश जिन्होंने इस बार एफम जी में 200 नंबर प्राप्त किये हैं उनकी जर्णी देखेंगे और क्या-क्या उनके हर्डल्स आए और उन्होंने कैसे इसको क्रोश किया वो भी जानेंगे सब्सक्राइब करने के बाद उनका जो स्ट्रॉक्चर वे था जैसे उन्होंने पीन लैप में निकाले होएती चीलिए की मिशन्ट वंडिट प्लस उसमें लाइब क्लासिट रहता है कि रिकोर्डेड वाली वीडियो तो बहुत जादा हो देगी उसमें कभी या तो छे मैने से ज्यादा भी ले सकता से लिए तो वह जो लैप वाइस हमें करी उसकी लाइब क्लासिस की वह बहुत इंबोर्टन रही है उसमें हड़ टीचर न हुए उसमें तो जो आपने पीडियाफ में या इनिमेशन वागारा क्योंकि वो चीजे कुछ चीजे समझने वाली होती है वो रटी नहीं जा सकती है और उनको जितने हम निमोनिक्स के या फिर हम इनिमेशन के थूरू उनको समझ पाएं और एब्सॉर्व कर पाएं तो वह कैसे मैनेज किया और दूबारे से वापस कम बैक करने में तो लगती है तो किस तरह से अपने आपको मोटिवेट किया और वापस फाइट में आई जब सब्सुरा था जब मैं सुब्सुरा इक दम से रिजल्ट आगया था तो खुद को फेल देखके तो थोड़ा बूरा तो मेरे कहीं किसी और की गद्ट लिए मेरे से नहीं है यह प्रॉब्लम थी फैंबली प्रॉब्लम थी यह सारी चीज़े बट फिर कहीं अगई मैंने एक दिन लेके थोड़ा खुद को संजाया कि आप जो हो गया सो हो गया तब आगे सेकिंड एक्जाम में पूरा जोर लगा द कि तो अनफोर्चुनेटली बहुत बच्चे हैं जिनके साथ इंजस्टेस होता है जो मुझे लगता है कि बच्चों के साथ इंजस्टेस होता है लेकिन जो अब हो चुका है उसमें टाइम वेस्ट ना करके जल्दी से वापस आ जाए और पहली गलती इसने पहले तो यह चीज नहीं पता है अगर आप सारा सब्जेक्ट पढ़के चलोगे मतलब 19 को 19 सब्जेक्ट एट लिस्ट जितना थारी वैलम ने अगर उतनी भी इंपर्मेशन आपको पता है और याद है तो आपको कोई नहीं लोग सकता है कि बच्चे पास ना हो पाए और जब आदमी महनत करता है तो उसे लगता है एक्जाम नहीं है थोड़ा वरोसा जरूरी है अग्जाम तफ होगा लेकिन तुम्हारी मेहनत उससे जा बड़ा नंबर है 200 नंबर अचीव करना तो महनत की है रिविजन रेगुलर रिविजन किया है पीवाई क्यू के बारे में और बता प्यूश कितना इंपोर्टेंस रखते हैं हमारी जो प्रिपरेशन में मैंने देखा है कि जो भी इपना FMG है या नीट पीजी के एक्जाम स जानते हो तभी आप इसमें बड़ी इंपोर्टेंस रहेगी क्योंकि वह और चीजें पूछी गई अगर में वही नहीं आती है तो हमारे लिए नेगटिव पूंट रहेगा क्योंकि अगर इंग्जाम ने वह पूच चुगा है तो मतलब चाहते हैं आप इतनी इंफरमेशन तो जानते हो तभी आप एक्जाम देने लाइक बन सकते हो अगर आपको उतनी इंफोमेशन नहीं और आप एननेसेसरी इंफोमेशन को थोड़ा क्या करा था कि में चीज है कि एक तो फूड़े फ्रेंट्स वग्यरा से डेली शाम को मिलना होता था एक घंटा-दो घंटा कि पूरा कर दस घंटे बारा गंटे पढ़ रहा हूं तो एक दो घंटा उनसे मिलके थोड़ा धर-धर की बाते करके माइंड को रिलेक्स कर दिया बड़ दूसरी चीज हो करता था कि वह मैं शोचल मेडिया बिल्कुल नहीं चलाता था कि उससे मेरा अगर मैंने चार महीने पांच महीने पूरा दे दिया तो फिर वह बाकी करने जरूरी है ऐसा नहीं है मजे नहीं करने है बट वह चार महीने बहुत इंपोर्टेंट रहता है प्रफेशन में यह चार महीने एकदम लास्ट रगाना अगर आपने पुछ दिया है तो इसको सीरियसली लेना है और अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालना है टोशल मीडिया से हटके रहना है एक्स्ट्रा इंफोर्मेशन जरूरी नहीं है कि तुम सोचल मीडिया पे ल सब्सक्राइब बना दिया है तो बहुत सारे बच्चों को पहले मुझे भी लगता था कि शायद मेरे पर टाइम कम बचेगा पचास मिनट में पचास कोश्चन अटेम्ट करके देखो पैंतिस पैंतालीस पचास तो मैं क्या करता है कि पैंतिस मिनिट में हर पचास कोश्चन का स्लोट बना था मुल्टिकोल सब्जेक्स की शुरू करें पहली बाल जब मैंने दिया था तो शायद 20 बना दीने दिने बस में खुद से ही चैलिंग रहता था कि वी से कि जाना है प जैनि क्वेश्चन को रिवाइस तो करना ही है कस्टम वाले होंगे जो पैटर्न आने वाला है उसी को तुमने प्रैक्टिस कर लिया तो कहीं ना कहीं के एंजाइटी को तुम कम कर रहे हो अच्छा आगे तो अभी पहले फिलाल मस्ती करनी है घूमना बग्यारा है कि चार- महनत करी है जिसने चीजें संधी है जिसने अपना बैस प्रिया है उसका तो अच्छा तो दोस्तों कंक्लूजन यह है कि अपना एक वीजन बनाओ जैसे प्यूश्च ने प्लान रखा है कि हम मस्ती करेंगे इमोज करेंगे एंज्योई करेंगे लाइफ को तो तुम भी एक बनालों बस चार-पांच महिने की बात है और चार-पांच महिने अपने आपको और पूरे स्ट्रिपली अपना पूरी मेहनत के साथ इस बार पोड़ देते हैं एक्जाम फिर उसके बाद तो मस्ती मस्ती है थैंक्यों प्यूश्च पर कमिंग और कॉंग्रेचुलेशन अग लिएलन आपियो और किन है प्यूश्च पर कमिंग्रेच मैं।